हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल cric11forecast पे। इस वीडियो में हम बात करेंगे ISL vs LAH full stats plus info, यानी इस्लामाबाद की बात करेंगे जो लाहौर कलंदर से आज उनका मैच खेला जाएगा, पीएसएल का मैच नंबर 12। सबसे पहले दोस्तों, जो लोग टेलीग्राम में नहीं जुड़े, वीडियो की डिस्क्रिप्शन में और टॉप के कमेंट में, सबसे ऊपर के कमेंट में आपको लिंक मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम चैनल का। 1,80,000 लोग जुड़ चुके हैं, आप किसका वेट करो, जल्दी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओ या टॉप के कमेंट से आप हमारे टेलीग्राम में जुड़ जाओ। इसके साथ साथ दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, जिसने हमें यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से कर लो, क्योंकि मेरे आने वाली तमाम वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको तभी मिलेंगी अगर आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लोगे। तो ये काम आपने पहले कर लेना है। दोस्तों सब मैचेस की तरह ये मैच भी कराची में खेला जा रहा है। हालांकि आपको बता दूं 2 दिन बाद से कराची में मैचेस नहीं होंगे, लाहौर चले जाएंगे टीम्स, बट अभी कराची में ही मैचेस हो रहे हैं। यहाँ पे मैंने दो एस्पेक्ट लिखे हैं इस विकेट के, ठीक है, इस पिच के। पहला, रन्स बन रहे हैं, बहुत अच्छी शीन है विकेट पे, शीन यानी कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा बाउंस हो रहा है, बल्ले पे गेंद आ रहा है, रन्स यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। लेकिन कल जो विकेट थी वो यूज्ड विकेट थी, ठीक है, यूज्ड विकेट यानी कि वहाँ पे मैचेस हो चुके हैं। आपको पता है अब कराची में कितने मैचेस हो गए हैं। ऑफकोर्स एक पिच आप देखोगे बार बार यूज़ हो जाए तो उस पर प्रॉब्लम आती है, और एक ग्राउंड पे ना मल्टीपल पिचेस होती हैं। कल जो विकेट थी वो यूज्ड विकेट थी और इसका फ़ायदा क्या हुआ था, थोड़ा सा बॉलर्स को हुआ था। ये नहीं था कि रन्स नहीं बने थे, बट शोएब मलिक जो कल मैन ऑफ the match भी थे, उन्होंने बोला था कि उतने रन्स करने आसान नहीं थे। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि आज भी जो 3 फरवरी को पिच यूज़ हुई थी वो यूज़ होने वाली है मोस्ट लाइकली, ठीक है। सो ये चीज़ देख के चलना। अभी दोस्तों आप देखोगे यहाँ पे मैंने सभी मैचेस लिखे हुए हैं। बाय चांस आप यहाँ पे कभी भी हमारी वीडियो फॉलो नहीं कर रहे, आप यहाँ पे देख सकते हो। वैसे तो मैं हर वीडियो में बता रहा हूँ कि कैसे यहाँ पे रिकॉर्ड जा रहा है। दोस्तों रिसेंट मैचेस आप देखोगे रन्स बन रहे हैं, इनफैक्ट हर मैच में रन्स बन रहे हैं और विकेट्स थोड़ी सी जा रही हैं, ठीक है। अगर आप देखोगे दोस्तों 123 में से 73 विकेट फास्ट हो गई है, 42 स्पिन हो गई है। प्लेयर्स यहाँ पे बहुत क्वालिटी वाले हैं। आज दोनों टीम्स मुझे जो लगती हैं बेस्ट बॉलिंग लाइनअप्स लगती हैं इस टूर्नामेंट की, चाहे वो इस्लामाबाद हो चाहे वो लाहौर की टीम हो। सो, आज हम अपनी जो मिनी जीएल की टीम करेंगे, मिनी जीएल जो हमें लेके आनी है, ठीक है, वो कैसे लेके आएंगे। आज हम टारगेट करेंगे बॉलर्स, क्योंकि पूरी दुनिया जाएगी बल्लेबाजों के साथ। दुनिया क्या करेगी, कॉलिन मनरो को लेगी, फ़खर ज़मान को लेगी, अच्छे अच्छे तो बैट्समैन है, मोहम्मद हफीज़ को लेगी ऑलराउंडर में से। हम डिफरेंट जाएंगे मिनी जीएल में, आज ज़्यादा बॉलर रखिए। ये सिर्फ मिनी जीएल के लिए, ये चीज़ ध्यान रखना, क्योंकि रिस्क लेंगे तभी तो 300 लोगों में रैंक 1 लाने का चांस रखेंगे, ठीक है। ये मिनी जीएल की बात हो गई। अभी हम हेड टू हेड स्टैट की बात रखते हैं। दोस्तों मैचेस इन दोनों टीम्स ने आपस में 12 खेले हैं। इस्लामाबाद का रिकॉर्ड काफ़ी बेहतर है, 9 मैच वो जीते हैं, जबकि लाहौर की टीम जीती है केवल 3 मैच, ठीक है। रन्स के मामले में देखोगे आसिफ अली ने 10 मैच में 238 रन किए हैं, 2 हाफ सेंचुरी के साथ। हेड टू हेड में जब आपस में मैचेस हुए हैं दोनों टीम्स के।
इंटरेस्टिंग फैक्ट पता है क्या है, पिछले साल इन्होंने एक पचहत्तर रन की इनिंग खेली थी और फिर ये हिट विकेट हो गए थे। मैं हाईलाइट्स देख के आ रहा हूँ इसलिए आपको बता रहा हूँ, मैं नीचे आपको दिखाऊंगा अभी, ठीक है। हाईलाइट्स नहीं दिखाऊंगा, मतलब स्कोर बोर्ड दिखाऊंगा। फ़खर जमान देखो नौ मैच में दो सौ चौंतीस रन, एक फिफ्टी, ठीक है। सोहेल अख्तर सात मैच में वन नाइन्टी नाइन, एक फिफ्टी। अभी सोहेल अख्तर को खिला नहीं रहे, वैसे प्लेयर अच्छे हैं। मोहम्मद हफीज़ पाँच मैच में वन फिफ्टी रन, फिफ्टी की एवरेज, एक यहाँ पे फिफ्टी है। दोस्तों आप में से काफ़ी लोग बोलेंगे अब कि ये एवरेज पचास कैसे, एवरेज तो तीस होनी चाहिए, तो दो मैच में ये not out गए थे, तो ये चीज़ समझ के चलो वन फिफ्टी डिवाइड बाय थ्री होता है उस केस में, ना कि one fifty divide by five. Shadab देखोगे दस मैच में आठ इनिंग में डेढ़ सौ रन है, अठारह दशमलव सात पाँच यानी एटीन पॉइंट सेवन फाइव की एवरेज, एक हाफ सेंचुरी है। फिल सॉल्ट, अरे यहाँ पे सॉल्ट की फोटो भी आ गई है, ठीक है, नमक आ गए हैं। सो आज के मैच में कुछ स्पाइस चल सकता है। इनके स्कोर सबसे कम ही है हेड टू हेड में, लेकिन मैंने नाम लिखा है क्योंकि इन्होंने दो मैच में चौदह रन किए सात की एवरेज से, बट फिल सॉल्ट आ रहे हैं तगड़ी फॉर्म में। इन्होंने पहले ही मैच पर डेब्यू में अपनी इंग्लैंड वर्सेस वेस्ट इंडीज़ में पचास किया, दूसरे मैच में जीरो किए, तीसरे मैच में तीन किए। पीयूष भाई ये कौन सी अच्छी फॉर्म है? देखो दोस्तों ये ओपनिंग के प्लेयर हैं, ये नीचे आके पचास करके गए थे। सो अगर ये अपने फेवरेट स्लॉट पे आ रहे हैं तो मैं तो कहूँगा कि हाँ सॉल्ट आपके लिए नमकीन काम कर सकता है, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों विकेट्स के मामले में फ़हीम अशरफ छः मैच में पंद्रह विकेटें हैं ये प्लेयर की, ठीक है, और इंक्लूडिंग फाइफर है, एक मैच में तीन विकेट भी निकाले थे। तो अगर ये उन दो मैचेस जैसा परफॉर्म कर जाए जहां इन्होंने पांच विकेट निकाले, तीन विकेट निकाले, ये गेम चेंजर बन सकते हैं। और फ़हीम अशरफ मुझे तो बहुत क्वालिटी प्लेयर लगता है, शायद वो किसी और टीम में होते ना तो उनको बल्लेबाजी क्रम भी अच्छा खासा मिलता और ओवर भी मिलते, लेकिन इस्लामाबाद की टीम में डेप्थ बहुत है, शदाब भी है, फ़हीम भी है, बढ़िया बढ़िया प्लेयर हैं, तो उनको थोड़ा सा नीचे आपको खेलने को मिलेंगे, प्लस उनके ओवर स्टार्ट में ही निकलवा देते हैं इस्लामाबाद वाले। सो दोस्तों शाहीन शाह अफरीदी है, पाँच मैच में आठ विकेटें हेड टू हेड में। शदाब का ऑलरेडी बात कर लिया हमने, दस में तेरह, हैरिस रऊफ पाँच में छः, समित पाँच में चार और हसन अली एक में दो। आपको बता दूं समित पटेल का यहाँ पे पाँच में चार विकेट क्यों है, क्योंकि यहाँ पे ये पहले इस्लामाबाद और लाहौर दोनों से ही खेल रखे हैं, ठीक है। अब आपको पता है कि लाहौर के लिए खेल रहे हैं, बट उससे पहले इस्लामाबाद में खेल चुके हैं। पिछले साल के दोस्तों अब हम मैचेस देख लेते हैं, ठीक है। पिछले साल के जब आप मैचेस देखोगे, इस्लामाबाद लाहौर के पहला मैच, उसमें मैच नंबर फिफ्टीन था ये पिछले पीएसएल का। आपको एक चीज़ बता दूं, कराची में चौदह मैचेस हुए थे पिछले पीएसएल में, उसके बाद ये टीम्स कराची से चलेगी थी, इसलिए आपको ये दोनों लो स्कोरिंग मैच दिख रहे हैं, क्योंकि ये कराची में नहीं, ये यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में यूएई में खेले गए मैचेस थे। दोस्तों इस्लामाबाद ने वन फोर्टी थ्री फॉर नाइन के, लाहौर ने कर दिया चेज, आखिरी बॉल पे चेज हुआ था, मैच के मैन ऑफ द मैच बने थे राशिद खान, अपनी गेंदबाजी के लिए नहीं, पांच गेंद में पंद्रह नबात करके आखिरी बॉल पे मैच जिताया था इन्होंने और विकेट भी निकाली थी। शाहीन शाह को एक विकेट मिली थी, रौफ को दो विकेटें, फ़हीम अशरफ सत्ताईस प्लस एक विकेट, सोहेल अख्तर चालीस रन। जबकि दोस्तों सेकंड मैच में क्या हुआ था, इस्लामाबाद जीती थी अट्ठाईस रन से। मोहम्मद मूसा, ठीक है, जिन पे कोई ध्यान नहीं देगा, उन्होंने तीन विकेट निकाले थे, शदाब दो विकेट, आसिफ अली पचहत्तर, ये वो पचहत्तर वाली इनिंग्स है जिस पे वो हिट विकेट हो गए थे। शाहीन शाह दो विकेट, हैरिस रौफ दो विकेट, राशिद खान चार रन प्लस चार ओवर डाल के जीरो विकेट। यहाँ मैन ऑफ द मैच थे और यहाँ कुछ नहीं किया था राशिद ने।
दोस्तों एक चीज़ नोट करिएगा, ये चीज़ मैंने आपको ऊपर ही बता दी थी, फिल सॉल्ट की recent form, right hand batsman, wicket keeper हैं, टॉप ऑर्डर के प्लेयर हैं, अच्छे बल्लेबाज हैं, ठीक है, स्ट्रोक मेकिंग अच्छी है, मैं कह सकता हूँ कि थोड़े इनकंसिस्टेंट है बट ये काफ़ी ज़्यादा पेस को बढ़िया खेलते हैं, ठीक है। और मैंने इनको I think चार पाँच बॉल में एडिलेड के लिए चार पाँच चौके लगाते देखा था अलग अलग दिशा में, तो इनका वैगन व्हील बहुत अच्छा होता है। वैगन व्हील क्या होता है, मान लो कि अगर ये कोई बल्लेबाज है, ठीक है, मेरी ड्राइंग पे मत जाना, और ये ग्राउंड है, वैसे तो स्क्वायर ग्राउंड नहीं होता बट बताने के लिए आपको बता रहा हूँ। तो इस बंदे ने एक चौका इस साइड लगाया कवर ड्राइव, एक चौका इसने यहाँ पे लगाया, ठीक है, एक चौका उसने फाइन लेग पे लगाया, एक चौका लॉन्ग ऑन पे लगाया, तो बंदा हर जगह खेल लेता है। तो ये चीज़ मुझे ये स्ट्रेंथ लगती है फिल सॉल्ट की, ये हर जगह खेल लेते हैं, ठीक है। तो गैप फाइंडिंग के मामले में फिल सॉल्ट बढ़िया है। Then दोस्तों यहाँ पे हम बात करेंगे फ़खर जमान, उनकी तो फॉर्म ही बेहतरीन है, आप देख रहे हो पिछले मैचेस में क्या किया, ये पीएसएल से पहले की फॉर्म है। जीशन अशरफ ठीक फॉर्म है बट मुझे लगता है आज के मैच में टाटा बाय बाय हो जाएंगे। लास्ट मैच में उन्होंने रशीद की बॉलिंग पे स्टंपिंग भी छोड़ी थी, एक आधा कैच भी छोड़ा था, ठीक है। तो ये है इनकी टीम की स्ट्रेंथ। इसमें ना एक और प्लेयर आपको बताना चाहूँगा, हैरी ब्रूक भी आ गए हैं, ठीक है, ये भी राइट हैंड बल्लेबाज है, मिडिल ऑर्डर के प्लेयर है, दस दो बाईस के हैं, इंग्लैंड की विकेट्स पे तो बहुत अच्छा खेलते हैं, यहाँ पे देखते हैं क्या करेंगे। अभी मिडिल ऑर्डर के प्लेयर हैं तो आप थोड़ा सॉल्ट पे ध्यान दो, इनको ग्रैंड लीग में ट्राई करो। दोस्तों लाहौर कलंदर्स की टीम देखोगे तीन में से जीती है दो मैच, एक हारी है, टीम स्ट्रांग है, इनकी स्ट्रेंथ देखोगे इनका टॉप ऑर्डर है, फिल सॉल्ट बढ़िया, अब्दुल शफी के कंसिस्टेंट, फिर यहाँ पे अब फ़खर जमान तो है ही भैया एक्सीलेंट, कमरान गुलाम। अब दोस्तों ये चीज़ देखनी पड़ेगी, मुझे थोड़ा सा चांस लग रहा है अब्दुल्ला शफीक को ना बाहर कर दें, क्योंकि Phil Salt generally opening player हैं। और दोस्तों यहाँ पे समित पटेल और हैरी ब्रुक में से किसी को मिडिल ऑर्डर में भी जगह मिल सकती है। समित आपको बॉलिंग भी ऑफर कर देते हैं, ये एक रीज़न है। लेकिन अगर समित बॉलिंग ना कर रहे हो, मतलब समित अगर नहीं खेल रहे, तो कमरान गुलाम एक लौते लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर बन जाते हैं, उस केस में उनकी इंपॉर्टेंस बढ़ जाती है। दोस्तों अगर आप मेरे टेलीग्राम पे हो, मैंने आपको जिस दिन बोला था आज सौम्य सरकार बॉलिंग कर सकते हैं, उन्होंने उस दिन दो ओवर डाले थे, विकेट भी लिया था। कमरान गुलाम का पिछले मैच में देख लो, टेलीग्राम पे मैसेज पड़ा होगा, Kamran Ghulam can bowl today, Samit Patel is not playing, और उन्होंने दो ओवर डाले थे, विकेट नहीं मिली अलग बात है, लेकिन तीस रन कर दिए थे। तो ये चीज़ें छोटी छोटी होती हैं जो मैं बेस्ट करता हूँ आपको बताने की, ठीक है। शार्जिल का देख लो, कल शोएब मलिक ले गए, उससे पहले हफीज़ ले गए, तो ऑफ स्पिन टारगेट करिए, ये चीज़ें मैं आपको पहले ही बता देता हूँ। अभी दोस्तों आप यहाँ देखोगे टीम की स्ट्रेंथ है, उनकी बहुत डेप्थ वाली बल्लेबाजी, टॉप ऑर्डर भी स्ट्रॉन्ग है। Then David Wiese finishing, obviously यहाँ हैरी ब्रूक अगर आ जाते हैं बहुत मज़ेदार हो जाएगी लाइनअप, राशिद खान भी फिनिशिंग कर सकते हैं। दोस्तों बॉलिंग भी स्ट्रेंथ है टीम की, मतलब टीम ऑलराउंड बहुत अच्छी है। शाहीन अफरीदी जिस टीम में हो भैया, उनकी टीम की बॉलिंग स्ट्रांग होगी। पीयूष भाई ठीक है, एक ओपनिंग बॉलर ही तो है, अरे रुको मिडल में कौन डालेगा, राशिद खान, एक और स्ट्रेंथ हो गई। रुक जाओ, डेथ में कौन डालेगा, हसन रऊफ, ठीक है, एक और स्ट्रेंथ हो गई। टीम के पास बढ़िया ओवर्स हैं, सत्रह से बीस ओवर जिस टीम का शाहीन और रऊफ करे ना, बल्लेबाजों को खौफ होगा, चाहे वो रऊफ है लेकिन बल्लेबाजों को खौफ होगा। बाकी के आठ ओवर ये मिक्स मैच करा सकते हैं डेविड वीज से, कमरान गुलाम से। लास्ट मैच में डेविड वीज ने बीस ओवर कर दिया, लेकिन पहले तीन दो तीन मैचेस में यहाँ पे सत्रह उन्नीस शाहीन डाल रहे थे, अठारह बीस हारिस रऊफ डाल रहे थे, ठीक है। लाहौर कलंदर्स के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो, हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड आपकी स्क्रीन पे, इसमें नमकीन रिकॉर्ड भी देख लो, एक सौ बाईस मैच में इक्कीस हाफ सेंचुरी फिल सॉल्ट की, ठीक है, ध्यान रखिएगा, अच्छा रिकॉर्ड है।
दोस्तों यहाँ पे लाहौर कलंदर्स के लास्ट ईयर के परफॉर्मर्स भी आप देख सकते हो। वैसे तो मैं आपको कई बार ये बता चुका हूँ, अगर कोई रीड करना चाहे कर सकता है। अब हम बात करेंगे इस्लामाबाद यूनाइटेड की। इस्लामाबाद यूनाइटेड की टीम में आप देखोगे काफ़ी तगड़ी टीम है, इनकी भी मुझे बॉलिंग बहुत अच्छी लगती है। जैसे मैंने बताया टू बॉलिंग लाइनअप्स जो मुझे लगता है बेस्ट है इस टूर्नामेंट की। टीम की भी स्ट्रेंथ देखोगे, एलेक्स हेल्स हैं, पॉल स्टर्लिंग है, कॉलिन मनरो है, इवन रहमानुल्लाह गुरबाज जैसा प्लेयर बाहर बैठ रहा है। सो इस टीम की आप देखो स्ट्रेंथ तगड़ी है, ठीक है। इनके लिए दोस्तों लास्ट मैच में मोहम्मद मूसा आए थे, हालांकि कुछ खास किया नहीं बट बॉलर अच्छे हैं। हेड टू हेड में हमने देखा एक मैच में तीन विकेट भी निकाला हुआ है, वो भी लास्ट ईयर ही। सो मोहम्मद मूसा एक डिफरेंशियल पिक बन सकते हैं। जब हमने मिनी जीएल की बात करी, हम कैसे टारगेट करेंगे, बॉलिंग से टारगेट करेंगे, उसमें मूसा एक नाम आ सकता है। टीम के पास या मुबशिर हैं जो कि कम ही ओवर कर रहे हैं, हसन अली हैं पूरे ओवर करेंगे, आज सिलेक्शन कम है, मोहम्मद वसीम है, फ़हीम अशरफ है और इवन शदाब खान है। टीम स्ट्रॉन्ग है, टॉप फोर प्लेयर्स ने ऑलरेडी आप देखोगे एक ना एक फिफ्टी मार दी है। इवन टॉप फाइव ने हर, अगर आप देखो ना तीन मैच में एटलीस्ट सबने एक एक फिफ्टी लगा दिया ऑलरेडी, ठीक है। आसिफ अली बढ़िया फिनिशर है, हेड टू हेड में पचहत्तर, लेकिन मैं स्मॉल लीग में नहीं बोलूँगा, ग्रैंड लीग में बोलूँगा। इसका रीज़न ना बहुत सिंपल है, ये नीचे आ रहे हैं और ऑलरेडी टॉप फाइव इनका अच्छा रन कर रहा है। बॉलिंग में दोस्तों शदाब खान छः विकेटें, लास्ट मैच में पाँच विकेट निकाल के गए थे, हीरो बने थे लास्ट मैच के। हसन अली पाँच विकेटें, मोहम्मद वसीम चार विकेटें, फ़हीम अशरफ दो विकेटें, वकास मकसूद एक और मशान डिलांको एक विकेट। वकास मकसूद का भी देखोगे तो ओवर इन्होंने डेथ में नहीं करवाए, वरना उनकी पॉइंट पोटेंशियल और बढ़ जाती। दोस्तों यहाँ पे मैंने वकास ये मोहम्मद मूसा का नाम लिखा है, लेकिन यहाँ पे हाई चांस रहेंगे रीस टॉपले के खेलने के या का वकास मकसूद के, मुझसे गलती से उनका नाम टाइप हो गया था। अब रीस टॉपले हैं एक लेफ्ट आर्मर जिनकी हाइट है छः फीट सात इंच, पहले तीन मैच नहीं खेले, इंग्लैंड की ड्यूटी से अब आ रहे हैं, जैसे आ गए हैं आपके सामने हैरी ब्रुक्स भी, तो ये भी आ सकते हैं, फिल सॉल्ट भी जैसे आ गए हैं ये भी आ सकते हैं। सो रीस टॉपले अगर खेल जाएं तो बहुत तगड़ा एक बॉलर इनको और मिल जाएगा। इस्लामाबाद यूनाइटेड के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो आपकी स्क्रीन पे है, हर एक प्लेयर देखोगे तगड़ा रिकॉर्ड रखता है। टीम में बहुत अच्छे अच्छे बॉलर हैं, मोहम्मद मूसा बाहर बैठे हैं भैया, जीशन ज़मीर बाहर बैठे हैं, वैसे तो वो भी अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप में कल ही खेल के आ रहे हैं या प्लेट फाइनल मैच था, जल्दी आ जाएंगे, लेकिन प्लेयर अच्छे हैं वो भी, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर इन्होंने तगड़ी विकेट्स निकाली हैं। इस्लामाबाद यूनाइटेड के लिए लास्ट ईयर के प्लेयर्स में कॉलिन मनरो का नाम टॉप पे है। आसिफ अली ने भी काम किया था, हेल्स मैच कम खेले थे, शदाब तो इस बार ही देखो ऑलरेडी इससे ज़्यादा 94 से ज़्यादा तो इस सीज़न ऑलरेडी कर चुके हैं। सो ये लास्ट टाइम के इनके स्टैट्स हैं। अभी हम प्लेयर मैचअप्स को देख लेते हैं। प्लेयर मैचअप्स में दोस्तों पहला नाम आएगा फ़खर जमान का। फ़खर जमान ने देखोगे शदाब के आगे तीन बार विकेट दिया है, बड़ा स्ट्रगल है। फ़हीम के आगे रना बॉल है, दो बार आउट। हसन अली के आगे भी दो बार आउट। तो क्या फ़खर जमान आज फाइनली फेल हो सकते हैं? देखो प्लेयर जिस फॉर्म में होता है ना वो कॉन्फिडेंट उतना होता है, कॉन्फिडेंस हाई है, लेकिन मुझे लगता है कि इस मैच में टॉपल किए जा सकते हैं, टॉपल यानी आउट किए जा सकते हैं, ठीक है। और टॉपले से आपको एक याद आया, बॉलर भी और आ चुका है इस्लामाबाद की टीम में, ध्यान रखना। फिल सॉल्ट है, ये फीके सॉल्ट कौन है भाई, फीका सॉल्ट तो कभी होता ही नहीं। फिल सॉल्ट है, मर्शान डिलांग देखोगे उनको एक बार आउट कर चुके हैं, हालांकि इनके खेलने के आज चांसेस कम है मर्शान डिलांग के। मोहम्मद हफीज़ देखोगे शदाब के आगे एक बार विकेट, हसन के आगे एक बार विकेट है, मोहम्मद मूसा के आगे भी एक बार विकेट है, जफर गोहिर के तो आगे पहली ही गेंद में विकेट। जबकि डेविड वीज देखोगे, डेविड वीज के यहाँ पे आपको बता दूँ फ़हीम अशरफ के आगे विकेट है, शदाब के आगे जीरो विकेट है। दोस्तों इस्लामाबाद के बल्लेबाज लाहौर के बॉलर्स के आगे मज़ेदार होने वाले हैं ये मैचअप्स। एलेक्स हेल्स राशिद खान के आगे तीन ही गेंद खेली हैं। पीयूष भाई इतना ज़्यादा T twenty cricket Alex Hales खेले हैं, इतना ज़्यादा राशिद खान दोस्तों मैचअप ही नहीं हुआ, खेले ही नहीं आपस में। ये पता है कहाँ का मैचअप है? बिग बी एल का मैचअप है। एडिलेड स्ट्राइकर से राशिद खेल रहे थे, थंडर से एलेक्स हेल्स खेल रहे थे। मैटी पॉट्स ने उनको आउट किया। मैटी पॉट्स धर्म के प्लेयर हैं, एलेक्स हेल्स नॉटिंघमशायर से खेले थे तब आउट किया था। यहाँ शाहीन शाह को छः गेंद में सत्रह रन पड़ गए हेल्स को, और यहाँ हेल्स ने मारे मतलब, और हैरिस रॉफ ने चार गेंद में दो ही रन दिए। तो यहाँ हेल्स और यहाँ पे पॉल स्टर्लिंग की जो ओपनिंग है तगड़ी चल रही है, इसको रोकने के लिए बहुत ज़्यादा गेम प्लान करेगी मेरे हिसाब से यहाँ पे लाहौर की टीम। दोस्तों अगर आप देखोगे राशिद खान मल्टी फॉर्मेट में खेले हैं पॉल स्टर्लिंग के आगे, आयरलैंड अफगानिस्तान ने बहुत मैचेस खेले हैं और सात बार आउट किया है राशिद खान ने पॉल स्टर्लिंग को। सो, अगर यहाँ पे देखा जाए तो राशिद को एक आधा ओवर फोर्थ या फिफ्थ ओवर मिल सकता है इनको आउट करने के लिए अगर स्टर्लिंग अच्छा स्टार्ट करते हैं। डेविड वीज ने एक बार आउट किया है, समित ने एक बार आउट किया, दनियाल ने एक बार आउट किया है। अहमद दनियाल अच्छे फास्ट बॉलर हैं, लेकिन राशिद खान जो है मेरे हिसाब से सबसे बड़े प्रॉब्लम है पॉल स्टर्लिंग के लिए। कॉलिन मनरो ने राशिद को दो बार आउट किया, मतलब राशिद से दो बार आउट हुए हैं, डेविड वीज से तीन बार आउट हुए हैं, समित से एक बार और यहाँ शाहीन शाह से भी एक बार आउट हुए हैं। दोस्तों शदाब खान देखोगे दो बार हैरिस रॉफ पे आउट हुए हैं, बाकियों के आगे ठीक खेले हैं। आजम खान देखोगे दनियाल के आगे एक बार आउट हुए हैं तीन गेंद में, बाकियों के आगे ठीक खेले हैं। समित के आगे भी एक बार विकेट है। हैरिस के आगे तो लास्ट पीएसएल में ही छह गेंद में अठारह रन बना दिए थे, पिछले पीएसएल का स्टैट है ये। आसिफ अली शाहीन शाह अफरीदी के आगे दो बार, राशिद के आगे एक बार और अहमद दनियाल के आगे एक बार है। लेकिन अगर आप देखोगे तो राशिद के अलावा इनका स्ट्राइक रेट सबके सामने डिसेंट है। दोस्तों जब आप अपनी टीम करने आएंगे आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में आजम खान मिलेंगे, गुरबाज जो लास्ट मैच खेले नहीं, जीशन अशरफ जो लास्ट मैच खेले थे और नमक, ठीक है। मैंने यहाँ पे नमक को ले लिया, फिल सॉल्ट को अपनी टीम में डाल लिया because इनके बल्ले से जब आप शॉट्स निकलेंगे आप देखोगे बहुत ज़्यादा धाकड़ शॉट्स निकलते हैं। मैंने पहले बताया गैप फाइंडिंग बहुत अच्छी है, प्लस मोस्ट लाइकली ये खेलते हैं तो ओपनिंग या वन डाउन पे आएंगे, अनलेस कोई यहाँ पे ऐसा चेंज होता है हम इन्हीं को प्रेफर करेंगे। आप चाहो तो आजम खान को भी ले सकते हो। बल्लेबाजी में दोस्तों यहाँ पे मैंने फ़खर जमान को पिक किया है। फ़खर जमान ओपनिंग पे आ रहे हैं, रेगुलरली परफॉर्म कर रहे हैं। एलेक्स हेल्स को दिया, ओपनिंग पे आ रहे हैं, रेगुलरली परफॉर्म कर रहे हैं। एक प्लेयर को आज के मैच में मैं छोड़ रहा हूँ, वो है पॉल स्टर्लिंग। पॉल स्टर्लिंग के आगे दोस्तों राशिद खान का रिकॉर्ड अच्छा है। दूसरा यहाँ शाहीन शाह अफरीदी का रिकॉर्ड आप कह सकते हो कि नॉर्मली प्लेयर्स के आगे अच्छा है, अच्छे बॉलर हैं, साथ में हैरिस रॉफ हैं, सो मुझे लगता है काम आ सकते हैं यहाँ पे पॉल स्टर्लिंग को ड्रॉप करना। रिस्क रहेगा, लेकिन इस मैच में क्रेडिट का इशू भी है, इसीलिए मैंने मैनेज करने के लिए स्टर्लिंग को ड्रॉप किया। नेक्स्ट आप पास दोस्तों कॉलिन मनरो है जो वन डाउन पे आके अच्छे स्कोरिंग कर रहे हैं, लास्ट मैच में भी अच्छा खेले, नबाद गए थे, प्लेयर अच्छे हैं। हालांकि आपको बता दूं कि ये रीज़न जो मैंने आपको दिया स्टर्लिंग वाला, सामने बॉलिंग काफ़ी अच्छी है लाहौर की।
कमरान गुलाम है, लास्ट मैच में दो ओवर भी कर दिए, वैसे वन डाउन पे आ रहे हैं, अब क्या फिल सॉल्ट के आने से टू डाउन पे जाएंगे, ये चीज़ देखने वाली रहेगी। अब्दुल्ला शफीक का भी श्योर नहीं है ओपनिंग आएंगे कि नहीं, यही रीज़न है कि मैं इनको अभी कंफर्म नहीं कर पा रहा कि कौन सा बल्लेबाज लूँ, क्योंकि फिल सॉल्ट के आने से बल्लेबाजी क्रम में चेंजेस होंगे। सो दोस्तों ये बल्लेबाजी की बात है। आसिफ अली नीचे आते हैं, लोअर ऑर्डर हिटर हैं, Harry Brook lower order hitter हैं, तो और किसी को मैं ट्राई करने को बोलूँगा नहीं, ठीक है। अब ऑलराउंडर्स में दोस्तों शदाब को तो आपको लेना ही है, ये लास्ट मैच में पाँच विकेट निकाल के आए, पहले मैच में इससे जो पिछला मैच था उसमें नब्बे रन कराए। कहीं ना कहीं ये प्लेयर अगर आप देख लो एक मैच में बल्ले से चल रहा है, एक में गेंदबाजी से, तो सेफ कैप्टनसी ऑप्शन बन जाता है। देन हफीज़ है जो कि अच्छे प्लेयर हैं। हफीज़ आपको पता है कि पाकिस्तान क्रिकेट में काफ़ी टाइम से खेल रहे हैं, चालीस वर्षीय हैं, एक्सपीरियंस पूरा है। बल्लेबाजी में लास्ट टाइम सैंतीस नाबाद किया, तेज़ खेले थे और साथ साथ आपको बता दूं रन के साथ बॉलिंग भी थोड़ी बहुत कर सकते हैं। फ़हीम अशरफ और डेविड वीज़ है, फ़हीम मैं ज़्यादा रिकमेंड करूंगा बिकॉज इनका रीज़न क्या है, ये लगभग तीन से चार ओवर करते ही करते हैं, जबकि डेविड वीज़ के ओवर कट सकते हैं, लेकिन डेविड वीज़ की बल्लेबाजी आने के ज़्यादा चांस है क्योंकि ये लाहौर के मेन फिनिशर हैं, ठीक है। समित पटेल के खेलने के कम चांस है। डीन फॉक्सक्रॉफ्ट इंक्रेडिबल रिकॉर्ड रखते हैं, लेकिन लास्ट मैच में लाहौर ने इनको टोटली वेस्ट किया, एक कैच किया बस इन्होंने मैच में, बल्लेबाजी इनसे करवाई नहीं गई, बॉलिंग इनसे करवाई नहीं गई, ठीक है। बाकी यहाँ पे और कोई प्लेयर खास सेलेक्ट करने वाला है नहीं। दानिश अजीज़ बहुत अच्छे प्लेयर हैं लेकिन मौका ही नहीं मिल रहा। बॉलिंग में दोस्तों मैंने यहाँ राशिद को भी लिया है, शाहीन अफरीदी को लिया है, मोहम्मद वसीम को, हसन अली को, हैरिस रऊफ को। पांच बॉलर मैंने लिए हैं आज, तगड़े बॉलर हैं सबके सब। अब देख लो इसमें आपको किसी को ड्रॉप करना है तो आप कर भी सकते हो। हरिस डेथ बॉलिंग कर रहे हैं, हसन अली डेथ बॉलिंग कर रहे हैं, शाहीन डेथ बॉलिंग कर रहे हैं, मोहम्मद वसीम भी डेथ बॉलिंग कर ही रहे हैं। तो आप देखोगे यहाँ पे ये चारों में पेयर बना हुआ है, जैसे अठारहवां बीसवां ओवर यहाँ पे लगा लो कि शाहीन शाह अफरीदी और हसन अली का ही होगा। पहले मैचेस में आप देखोगे सत्रहवां उन्नीसवां शाहीन डाल रहे हैं, अठारहवां बीसवां हसन अली डाल रहे हैं। हालांकि लास्ट मैच में अली ने यहाँ पे बीसवां ओवर नहीं डाला डेविड वीज़ा ने, बट मैक्सिमम टाइम यही हुआ है, ठीक है। दूसरी तरफ जो काम कर रहे हैं यहाँ पे, माफ़ करना, शाहीन और हरिस रऊफ का बताना चाहता था मैं, हसन अली का नहीं। अपनी टीम से हसन अली यहाँ पे मोहम्मद वसीम के साथ डाल रहे हैं। सो ये इनका डेथ बॉलर का पेयर है इस्लामाबाद का। लाहौर का जो पेयर है रऊफ और अफरीदी है। रशीद खान को आप ड्रॉप कर नहीं सकते, बॉलर बहुत तगड़े हैं, ठीक है। अभी दोस्तों आपको दो प्लेयर लेने हैं, अगर आप हफीज़ को लेते हो आप पास क्रेडिट नहीं बचेगा, ये रीज़न है मैं हफीज़ को पिक नहीं कर पा रहा। मैंने क्या किया है दोस्तों, यहाँ पे मैंने पहले तो पिक किए हैं कॉलिन मनरो को, और साथ में 8.5 क्रेडिट में आपको कोई ऑप्शन अच्छा लग रहा है तो आप ले सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पे क्या किया है, कमरान गुलाम को पिक किया। इस मैच में अब्दुल शफीक का थोड़ा सा डाउटफुल है खेलना, शफीकी अगर खेल जाए ओपनिंग पे हैं, स्पिन बहुत अच्छी खेलते हैं, तो ये इनका एडवांटेज रहता है। तो मैं दोस्तों आपको अपनी फाइनल टीम अपडेट करके दूंगा टेलीग्राम पर, वहाँ पर ज़रूर ध्यान देना। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी मेरे लिए सॉर्टेड है इस मैच में। कैप्टनसी तो मैंने यहाँ पे शदाब को दी है, वाइस कैप्टनसी में ऑप्शंस बहुत हैं, ठीक है। हेल्स भी ऑप्शन है, फ़खर जमान भी ऑप्शन है, लेकिन कंसिस्टेंसी के हिसाब से मैंने फ़खर जमान को थोड़ा सा प्रेफरेंस दे दिया है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी। आपको अगर कुछ सीखने को मिला तो एक लाइक कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो। पिछले मैचेस पीएसएल के बेहतरीन जा रहे हैं, उम्मीद करता हूँ ये भी कुछ वैसा ही जाएगा। अगली वीडियो भी आपको मिल जाएगी, लेकिन आपको नोटिफिकेशन तभी आएगी अगर आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन करते हो। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन और टॉप के कमेंट में मिल जाएगा। मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में।